सुपर बाजार तथा विभागीय भंडार में अंतर को देखने के बाद आइए अब हम जानते हैं अगला कॉन्सेप्ट। अगला कॉन्सेप्ट है मॉल्स। आप लोग मॉल से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। ये हमारे राज्य के नहीं बल्कि हमारे देश में लगभग हर बड़े शहर में इस तरह के मॉल्स का निर्माण हो चुका है। आप हमारे रायपुर में ही देख लें, कई प्रकार के और कई मॉल्स यहाँ बनाए गए हैं। यह यहाँ न केवल वस्तुओं का विक्रय होता है बल्कि साथ ही साथ कई ऐसे ऐसी चीज़ें हैं जिसके लिए लोग वहाँ जाते हैं, स्पेशली एंटरटेन होने के लिए। वहाँ उन मॉल्स को इतनी खूबसूरती से सजाया जाता है कि लोग कई बार तो केवल वहाँ पे उन मॉल्स को देखने ही जाते हैं और अपनी पिक्चर क्लिक्स करने जाते हैं। लेकिन इस मुद्दे को हटाते हुए हम व्यापारिक लेवल पे अगर बात करें तो ये जो मॉल्स होते हैं वो मॉल्स इस तरीके से बनाए जाते हैं कि यहाँ पर एक ही स्थान पर कई प्रकार की वस्तुएँ, कई ब्रांड्स आपको मिल सकें। दूसरी चीज़, यहाँ पर जो वस्तुएँ होती हैं स्पेशली अच्छी क्वालिटी में उपलब्ध होती हैं, थोड़ी कॉस्टली भी होती हैं कंपैरेटिवली बाकी बाज़ारों की अपेक्षा। और यहाँ पर न केवल वस्तुओं को क्रय विक्रय किया जाता है बल्कि यहाँ पर कई ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको एंटरटेन कर सकती हैं, जैसे कि सिनेमा घर भी होते हैं, बच्चों के लिए खेलने की जगह भी बनाई जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे आप कई बार हॉलोइन परफॉर्मेंस को भी महसूस कर सकते हैं कि इस तरह के डार्क रूम बनाए जाते हैं या हॉलोइन रूम बनाए जाते हैं जहाँ पर आप एक भूत बंगला जैसा फील कर सकते हैं। मतलब कुल मिलाकर के खरीदी के साथ साथ बढ़िया अम्यूज़मेंट यानी मज़े मज़ा करना, एंटरटेन होना, इस तरह की चीज़ों को भी रखा जाता है। साथ ही साथ यहाँ अलग अलग प्रकार की खाने पीने की सुविधा भी यहाँ पर रखी जाती है कि जब कोई मॉल में आए तो उसे मॉल को छोड़कर कहीं बाहर जाने की आवश्यकता ना पड़े। तो मॉल के कॉन्सेप्ट को अब आपने जान लिया। आइए इसे विशेषताओं के माध्यम से और अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करते हैं कि मॉल्स क्या हैं। अगर विशेषताओं को देखें तो ये जो मॉल्स होते हैं यहाँ पर ये जो होते हैं बहुत बड़े आकार में होते हैं। यहाँ पे बहुत सारी अलग-अलग दुकानें होती हैं। यहाँ पर बहुत सारी सेवाएँ भी प्राप्त होती हैं, जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर आप खरीद तो सकते ही हैं, साथ ही साथ यहाँ पर आप रेस्ट भी कर सकते हैं, यहाँ खाने पीने की सुविधाएँ भी मिलती हैं, साथ ही साथ यहाँ एंटरटेन भी हो सकते हैं, आप स्वयं गेम्स खेल सकते हैं और आपके बच्चों के लिए भी बहुत सारे गेम्स यहाँ पे अवेलेबल होते हैं। साथ ही साथ और भी कई चीज़ें होती हैं जिसको आप इंजॉय कर सकते हैं मॉल्स में। तो इस प्रकार की अन्य सेवाएँ भी यहाँ पे उपलब्ध होती हैं। फिर यहाँ बात आती है कि केंद्रीय स्थापना की, तो कोशिश की जाती है कि मॉल्स की स्थापना ऐसी जगहों पर किया जाए जहाँ से बड़ी मात्रा में जो है कस्टमर जो है इन मॉल्स तक पहुँच सके।
और यहाँ पर अनेक वस्तुओं का जो है क्रय विक्रय किया, सॉरी विक्रय किया जाता है। अनेक वस्तुओं का, चाहे वो कपड़े हो, और स्पेशली अगर मैं आपको बताऊँ मॉल्स में सुपर बाज़ार की भी स्थापना की जाती है। उनके लिए भी एक अलग सेक्शन है कि भाई आप भी यहाँ पे अपना व्यवसाय कीजिए, है ना। तो यहाँ अनेक वस्तुएँ मिलती हैं। यहाँ ब्रांडेड शोरूम्स तो होते हैं हर वस्तुओं के अलग-अलग, लेकिन सुपर बाज़ार को भी एक अलग से स्पेस दिया जाता है कि वो भी अपना बिजनेस कर सके। और यहाँ स्वामित्व की बात आती है तो हर दुकान का स्वामित्व जो होता है उसके स्वामी के हाथ में होता है। और यहाँ पर बड़े पैमाने पर विज्ञापन किए जाते हैं इन मॉल्स के, ताकि जो कस्टमर हैं, चाहे पास के हों चाहे दूर के हों, चाहे उसी शहर के हों या पास के शहर के हो, अगर अच्छी मॉल बनी है, नई बनी है, खूबसूरत बनी है, तो इन सुंदर विज्ञापनों से आकर्षित होकर के वो ज़रूर एक न एक बार इस मॉल में आएँ और यहाँ से कुछ अपने पसंद की चीज़ों को ख़रीद करें। और इसके बाद आता है कि यहाँ पर जो विनियोग होता है एक बहुत बड़ी मात्रा में विनियोग किया जाता है, क्योंकि जो मॉल होते हैं अपने आप में बहुत एक्सपेंसिव हैं, इनकी स्थापना भी अपने आप में बहुत एक्सपेंसिव है। यहाँ पर बहुत बड़े एरिया में इनकी स्थापना की जाती है, तो यहाँ जो पूंजी की मात्रा होती है वो बहुत बड़ी मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से हमने मॉल के कॉन्सेप्ट को जाना है और उसकी विशेषताओं को जाना है। आइए अब हम इनके लाभ को जानते हैं। मॉल के लाभ सिंपल सी चीज़ है, आसान चयन, जैसे कि हम अन्य सुपर बाज़ार में भी देखा था, लेकिन यहाँ पर भी आपको एक ही ब्रांड के नहीं बल्कि अलग-अलग ब्रांड, जिन लोगों को ब्रांडेड प्रोडक्ट खरीदने का बहुत शौक है वो लोग अलग-अलग ब्रांड के प्रोडक्ट्स भी यहाँ से खरीद सकते हैं। यहाँ से खरीदी आसान होती है क्योंकि यहाँ पर जो भी खरीदी होती है नगद में होती है, और यहाँ पर बहुगामा, बहुगामी सेवाएं भी उपलब्ध होती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ रेस्ट रूम होता है, वॉशरूम भी फैसिलिटी अवेलेबल होती है, आपको एंटरटेनमेंट के लिए अलग-अलग फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कई ऐसे प्रोग्राम्स भी अरे ऑर्गेनाइज़ किए जाते हैं, जैसे मॉडलिंग के प्रोग्राम्स हो सकते हैं जिससे बैठ के आप इंजॉय कर सकते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो है सिंगिंग कंपटीशन भी कई बार अरेंज होता है। फेस्टिव सीज़न के दौरान इन मॉल्स को इस तरीके से डेकोरेट किया जाता है कि आपको उस तरीके की फील दिए जाए। तो यहाँ पे बहुगामा, बहुगामी सेवाएं भी इन मॉल्स के द्वारा दी जाती हैं। तो ये मॉल्स के लाभ हुए। अब मॉल्स के दोषों को देखें तो मॉल्स के दोष कुछ इस प्रकार हैं, उनकी सीमाएं कुछ इस प्रकार हैं कि यहाँ जो है अधिक प्राचलन लगे, कि यहाँ जो है अधिक प्रचालन लागतें होती हैं, कि यहाँ पे वस्तुओं को जो है उनके संचालन में, साथ ही यहाँ प्रबंधन में बहुत बड़ी मात्रा में जो है पूंजी की आवश्यकता होती है। यहाँ पर वस्तुओं की कीमतें ऊँची होती कंपैरेटिवली, क्योंकि मैंने जैसे बताया यहाँ ब्रांडेड चीज़ें मिलती हैं, तो नॉर्मल ब्रांड्स की अपेक्षा या नॉर्मल वस्तुएँ जो हम रोज़मर्रा के जीवन में ख़रीदते हैं या कपड़े हम जो, जो शूज़ खरीदते हैं, अगर ब्रांड्स से कंपेयर करें तो बट ऑब्वियस है कि उनके जो कॉस्ट है या उनकी जो कीमत है वो आम वस्तुओं की अपेक्षा ज़्यादा होगी। तो ये भी इसके एक बहुत बड़े दोष होता है कि यहाँ पर अक्सर ब्रांडेड चीज़ें मिलती हैं। तीसरी चीज़ कि यहाँ अधिक पूंजी का विनियोग करना पड़ता है, जो कि पहले भी मैंने बताया है। फिर इसके बाद यहाँ पे जो है दूरस्थ स्थान की अगर इसकी स्थापना हो गई तो कस्टमर्स वहाँ तक जाने में कई बार हिचकिचाते भी हैं कि अरे यार बहुत दूर है, कौन इतनी दूर जाएगा, पास घर के पास तो सामान मिल रहा है। लेकिन ठीक है, कई बार लोग इसलिए भी जाते हैं कि इसी बहाने घूमना फिरना भी हो जाएगा, मूवीज़ देखना भी हो जाएगा और थोड़ी शॉपिंग भी हो जाएगी। ये कभी-कभी दोष के रूप में भी सामने आता है और कभी-कभी ये जो है एक जो है लाभ के रूप में भी सामने आता है। और साथ ही साथ ये जो होता है मॉल की अगर हम सबसे बड़ी सीमा बताएँ तो मॉल्स में परचेज जो है निम्न वर्ग तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता और समटाइम्स ये मिडिल क्लास वालों के लिए भी थोड़ा ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। तो क्योंकि ये ज़्यादा लग्जीरियस होता है तो हम ये कह सकते हैं जो मॉल्स में ख़रीदी करना है वो अपर मिडिल क्लास और हायर क्लास के लिए हम बेस्ट समझ सकते हैं। बाकी भारत जैसे देश में इस तरह के मॉल्स की स्थापना तो की हुई, की गई है और इसका प्रचलन भी बढ़ रहा है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा जो है हमारे देश की अर्थव्यवस्था के हिसाब से अभी थोड़ा दिक्कत कर सकता है, लेकिन आशा करती हूँ ये आगे उनके लिए बहुत बड़ी मात्रा में योगदान दे ताकि हमारे देश की आर्थिक स्थिति मजबूत हो। हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्वचालित बिक्री मशीन, ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन। देखिए ये जो कॉन्सेप्ट है ये बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट है। इसमें एक मशीन जैसी चीज़ होती है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पर छोटी वस्तुएँ जैसे सिगरेट के पैकेट्स, मैच बॉक्स या साथ ही साथ ड्रिंक्स या कोल्ड ड्रिंक्स हम कह सकते हैं या दूध कह सकते हैं, अलग-अलग डिफरेंट काइंड ऑफ ड्रिंक्स होते हैं, उनको एक कॉइन डाल करके उनके कॉस्ट के अनुसार वो कॉइन डाल करके उनको आ, क्या किया जाता है, जैसे एटीएम से पैसे निकालते हैं ना, वैसे ही वहाँ पे ब्लॉक होता है। वहाँ से जैसे ही आप कॉइन डालेंगे कॉइन की जगह से और जो वस्तु चाहिए आप उस पर क्लिक करेंगे, वो दिया होता है जैसे एटीएम की स्क्रीन पर दिया होता है, अगर उस पर आप टच करके आप सेलेक्ट कर देंगे तो आपको वस्तु स्लाइड से आप, आपको मिल जाएगी। तो इस तरह के कॉन्सेप्ट पे ये जो है ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन काम करती है। सबसे बड़ी बात होती है कि यहाँ पर जो है किसी भी प्रकार के व्यक्ति की आवश्यकता नहीं होती। जिस भी उपभोक्ता को उस ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन में जो वस्तुएँ रखी हैं उनकी आवश्यकता है, वो उस कॉइन को डाल दे और उससे रिलेटेड वस्तुओं को स्क्रीन में से लिख करके प्राप्त कर सकता है। यहाँ पर जो है हमारे देश की अगर बात करें तो ये जो है बहुत प्रचलन में नहीं है हमारे देश में, लेकिन फिर भी कुछ जगहों पर चल रही हैं। जैसे कई बार हम देख सकते हैं पेट्रोल पंप्स में, कुछ पेट्रोल पंप्स ऐसे हैं जहाँ पर इस तरह की वेंडिंग मशीन्स यूज़ की जा रही हैं, लेकिन बहुत कम है, वो बहुत रेयर टू रेयर ये वेंडिंग मशीन्स हमारे देश में प्रचलित है। और साथ ही साथ क्योंकि ये थोड़े एक्सपेंसिव यानी मतलब खर्चीली होती हैं, इसलिए भी ये हमारे देश में कम प्रचलित है, लेकिन विदेशों में इसका प्रचलन बहुत ज़्यादा मात्रा में है। अगर हम इनकी लाभों की चर्चा करें तो अगर इनके लाभ कुछ इस प्रकार हैं कि यहाँ हर समय बिक्री संभव होती है, साथ ही साथ यहाँ बिक्री कर्मचारी की आवश्यकता नहीं होती और यहाँ पर समरूप वज़न व क्वालिटी की वस्तुओं को प्राप्त किया जा सकता है, साथ ही साथ यहाँ ताज़ी वस्तुओं को प्राप्त किया जा सकता है, मशीन को चलाने में कोई कठिनाई नहीं होती और यहाँ चोरी का डर भी नहीं होता। इसके बाद अगर हम उनकी सीमाओं को देखें तो उनकी सीमाएं कुछ इस प्रकार हैं कि यहाँ महंगी बिक्री प्रक्रिया होती है ये, और दूसरी यहाँ मरम्मत व रख रखाव पर भी इस पर ध्यान देना पड़ता है, बहुत खर्च आता है साथ ही साथ। और यह एक ही साइज़ के सिक्कों की आवश्यकता होती है जो कि समटाइम्स पॉसिबल नहीं है, और वस्तुओं के रख रखाव में अगर ख़राबी आ गई या कोई वस्तु ख़राब हो गई तो उस स्थिति में भी यहाँ पर नुकसान बहुत बड़ा बड़ी मात्रा में झेलना पड़ता है। और यहाँ जो हमारे देश में कुछ ही वस्तुओं के लिए इस प्रकार की जो हम ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन की बात कर रहे हैं, ये फैसिलिटी अवेलेबल है। तो ये जो हुआ बच्चों ऑटोमेटिक वेंडिंग का कॉन्सेप्ट हुआ। चैम्बर ऑफ कॉमर्स, आइए जानते हैं कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स क्या है। देखिए बच्चों, ये जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, इसकी जो स्थापना होती है, chamber of commerce and industries की हम बात कर रहे हैं, इसकी जो स्थापना होती है व्यापारियों तथा उद्योगपतियों के द्वारा की जाती है, या हम कह सकते हैं ये व्यापारियों और उद्योगपतियों का संगठन है। ये जो इनका गठन इसी स्थिति में किया जाता है या इस कारण से भी किया जाता है ताकि ये अपने हितों की सुरक्षा कर सके। इसमें व्यापार में संतुलन स्थापित रहता है, साथ ही साथ जो एकाधिकार की जो भयानक स्थिति उत्पन्न होती है इसको भी नियंत्रण किया जा सकता है ये chamber of commerce and industries के द्वारा। यही कारण है कि chamber of commerce and industries जो है इनका जो है महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर हम इसकी आवश्यकता की बात करें तो कुछ आवश्यकताएं इस प्रकार हो सकती हैं कि ये व्यवसाय में सरकारी हस्तक्षेप करते हैं, मतलब इनसे मिल सकता है और इससे एक प्रकार का लाभ भी हो सकते हैं। दूसरी चीज़, विशेषज्ञों की सेवाओं की प्राप्ति होती है। तीसरी चीज़, श्रमिक संघों का विकास होता है। चौथी चीज़, व्यवसाय की उन्नति होती है। पांचवी चीज़, व्यावसायिक शिक्षा की आवश्यकता होती है। छठवीं चीज़, व्यावसायिक खोजों का गठन होता है और साथ ही साथ उद्योगपतियों के हितों की सुरक्षा होती है।
अब हमने चैम्बर ऑफ कॉमर्स को भी जान लिया और उनकी आवश्यकता क्यों है, इन कारण इनको भी जान लिया या इनके कारणों का पता भी लगा लिया। आइए अब हम इनके कुछ उद्देश्यों और इनके कार्यों के बारे में चर्चा करते हैं।
चैम्बर ऑफ कॉमर्स के उद्देश्य। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। व्यापारियों, उद्योगपतियों एवं अन्य सदस्यों के हितों की रक्षा करना, देश के व्यापार एवं उद्देश्यों को प्रोत्साहित करना, सदस्यों के मध्य वास्तविक तथा पारस्परिक एकता एवं मित्रता की भावना जागृत करना और उद्यम में प्रमाण पत्र निर्गमित करना, साथ ही साथ व्यवसाय की समस्याओं को सरकार के समक्ष प्रस्तुत करना एवं वार्तालाप करना, व्यावसायिक शिक्षा तथा अनुसंधान की व्यवस्था करना और व्यावसायिक महत्व की पुस्तकें, पत्रिकाएँ व बाजार भाव को प्रकाशित करना और देश के व्यापारियों एवं उद्योगपतियों का विदेश के व्यापारियों एवं उद्योगपतियों के साथ संपर्क स्थापित करना। तो इस प्रकार से हमने जो है chamber of commerce and industries के उद्देश्यों को जाना। आइए अब हम देखते हैं कि इनके क्या कार्य हैं, अर्थात फंक्शंस। तो इनके प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। व्यापारियों, उद्योगपतियों तथा अन्य सदस्यों के सामान्य उद्देश्यों की प्राप्ति करना एवं उनके हितों का संरक्षण करना, सदस्यों के लिए आचार संहिता तैयार करना तथा उस पर अमल करने के लिए सदस्यों को प्रेरित करना, सरकार की मौद्रिक प्रशुल्क तथा अन्य सरकारी नीतियों के संबंध में अपने हितों को ध्यान में रखते हुए सरकार को सुझाव देना, सदस्यों के लाभार्थ व्यवसाय संबंधी आवश्यकता आंकड़ों को संकलन करना तथा उन्हें प्रकाशित करना, सदस्यों के हित के लिए विपणन अनुसंधान करना तथा उन्हें तकनीकी सेवाएँ प्रदान करना, सदस्यों के बारे में व्यापारिक संदर्भों की पूछताछ की उचित जानकारी प्रदान करना, सदस्यों के आपसी मतभेदों तथा विवादों को निपटाने के लिए पंच निर्णय की व्यवस्था करना, देश विदेश में व्यावसायिक प्रदर्शनियों एवं विचार गोष्ठियों का आयोजन करना, व्यापारिक एवं औद्योगिक महत्व की पत्र पत्रिकाएँ, पुस्तकें एवं बाजार भाव प्रकाशित करना, आयात निर्यात संबंधी महत्वपूर्ण सूचनाएँ देकर तथा सुविधाएँ जुटाकर विदेशों में व्यापार बढ़ाने में हर संभव सहायता प्रदान करना, सदस्यों में सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना विकसित करना, सदस्यों के हितों के विरुद्ध सरकार द्वारा पारित कानूनों की आलोचना करना तथा व्यवसाय के हित में नए-नए कानून बनाने एवं सुविधाएँ प्रदान करने के लिए सरकार को प्रेरित करना, चुनावों में प्रत्याशियों का समर्थन करना, आयात निर्यात करने वाले सदस्यों को आवश्यक प्रमाण पत्र एवं विदेशी व्यापार में सहायता देना और अंतिम व्यवसाय की सामान्य प्रगति के लिए निरंतर प्रयास करते रहना। तो ये कुछ जो हमने कार्य देखे या फंक्शंस देखे chamber of commerce and industries के।
उद्देश्यों एवं कार्यों को जानने के बाद आइए हम देखते हैं कि आंतरिक व्यापार में संवर्धन जो chamber of commerce and industries की भूमिका क्या है। बच्चों, इसे तीन प्रकार से हम जान सकते हैं, इसकी भूमिका को जान सकते हैं। पहला प्रकार है व्यावसायिक लाभ, दूसरा है व्यावसायिक समुदाय को लाभ और तीसरा है सरकार को लाभ। अब हम तीनों बिंदुओं पर एक एक करके चर्चा करते हैं और जानते हैं इन तीनों की क्या भूमिका है कि हम आंतरिक व्यापार के संवर्धन में chamber of commerce and industries की भूमिका को समझें।
चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्रीज के जो हम भूमिका की बात कर रहे थे, पहली भूमिका है व्यवसायी को लाभ। तो आइए देखते हैं किस प्रकार चैम्बर ऑफ कॉमर्स व्यवसाय के सर्वोत्तम हित में भूमिका देती है या उसके क्या भूमिका है। इससे निम्न लाभ हम देख सकते हैं कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स व्यवसाय व उद्योग के विकास में सहायक होते हैं। व्यवसायी को व्यवसाय संबंधी आवश्यक सूचनाएँ घर बैठे ही मिल जाती हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स आपसी मतभेदों को समाप्त करने के लिए सहायता प्रदान करते हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स सदस्यों के लिए आचार संहिता तैयार करते हैं, जिस पर अमल करने से व्यवसायियों के पारस्परिक संबंध दृढ़ होते हैं। और इसी बिंदु पर अगर हम अंतिम पॉइंट की चर्चा करें तो अंतिम बिंदु है चैम्बर ऑफ कॉमर्स विदेशी व्यापार के संवर्धन में विशेष रूप से सहायता प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार से हमने व्यवसायी को लाभ जो हमने पॉइंट बोला था उस पर हमने उसकी भूमिका देखी। अगला बिंदु है व्यावसायिक समुदाय को लाभ। इस पर देखते हैं कि किस प्रकार से लाभ प्राप्त होता है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स व्यावसायिक समुदाय के सर्वाधिक हित में है। यह व्यावसायिक समुदाय को एक सामान्य मंच उपलब्ध कराता है जहां वे इकट्ठे होकर अपनी समस्याओं एवं उनके समाधान हेतु विचार विमर्श कर सकते हैं और सामूहिक रूप से आवाज़ बुलंद भी कर सकते हैं। यही नहीं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स व्यवसाय तथा उद्योग के अहित में बनाए गए कानूनों को सामूहिक रूप से विरोध कर सकते हैं। सरकार को उनके हित में कानून बनाने एवं पारित करने के लिए प्रेरित करते हैं। राजनीतिज्ञों व उच्च सरकारी अफसरों पर दबाव डालकर अपनी बात मनवाने के लिए प्रभावित कर सकते हैं। यही नहीं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स विपणन अनुसंधान में सहायता प्रदान करते हैं, तकनीकी एवं वैधानिक सलाह देते हैं। व्यावसायिक शिक्षण एवं प्रशिक्षण में सहायता प्रदान करते हैं तथा पारस्परिक विवादों का निपटारा करने के लिए पंच निर्णय की व्यवस्था करते हैं। तो इस प्रकार जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स व्यावसायिक समुदाय के प्रति महत्वपूर्ण सेवाएं प्रदान करते हैं। अंतिम बिंदु देखते हैं, वह सरकार को लाभ। तो सरकार को जो है निम्न लाभ प्राप्त होता है। संबंधित व्यवसाय अथवा उद्योगों के संबंध में सरकार को आवश्यकता जानकारी समय समय पर प्राप्त होती है। दूसरी, संबंधित व्यवसाय संबंधी नियम व कानून बनाने में चैम्बर ऑफ कॉमर्स सरकार की बड़ी सहायता करते हैं। तीसरा, सरकार इनके माध्यम से संबंधित समूचे उद्योग या व्यवसाय को अथवा उद्योग संबंधी अपनी नीतियों में सरलता से अवगत करा सकती है एवं उन्हें क्रियान्वित कर सकती है। और अंतिम बिंदु है, जिन देशों में चैम्बर ऑफ कॉमर्स अर्ध सरकारी संस्था के रूप में कार्य करते हैं, वहाँ व्यवसाय संबंधी अनेक प्रशासनिक कार्यों का भार उन्हीं पर होता है और सरकार उद्गम पर प्रमाण पत्र देने के कार्य में मुक्त हो जाती है।
अब हमने चैम्बर ऑफ कॉमर्स देख लिया है। हम अपने टॉपिक के लास्ट और इम्पॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं और जानते हैं कि फुटकर व्यापारी एवं थोक व्यापारी में क्या अंतर है।
अब आते हैं फुटकर व्यापारी तथा थोक व्यापारी में अंतर को देखते हैं। फुटकर व्यापारी और थोक व्यापारी में अंतर के आधार में पहले अंतर का आधार हम क्रय और विक्रय लें तो फुटकर व्यापारी में अगर हम देखें तो फुटकर व्यापारी थोक व्यापारियों से माल खरीद कर थोड़ी-थोड़ी मात्रा में उपभोक्ताओं को बेचता है और थोक व्यापारी उत्पादकों से माल खरीदकर फुटकर व्यापारियों को बेचता है। अंतर का दूसरा आधार हम लेते हैं मध्यस्थों की कड़ी। तो फुटकर व्यापारी मध्यस्थों की श्रेणी की अंतिम कड़ी है और थोक व्यापारी जो होता है उत्पादकों तथा फुटकर व्यापारियों के बीच की कड़ी। अंतर का तीसरा आधार व्यापार का विशिष्टीकरण लें तो फुटकर व्यापारी अपनी दुकान में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को रखते हैं, इनके यहाँ विशिष्टीकरण नहीं होती। थोक व्यापारी कुछ विशेष वस्तुओं का ही व्यापार करते हैं, इनके यहाँ विशिष्टीकरण होता है। अंतर का चौथा आधार हम पूंजी की मात्रा लेते हैं तो फुटकर व्यापारियों को अगर देखें तो व्यापार को आरंभ करते समय कम पूंजी की आवश्यकता होती है और थोक व्यापार में देखें थोक व्यापार को आरंभ करने के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है। उसी तरह हम अंतर का पांचवा आधार दुकान की सजावट लें तो फुटकर व्यापारी दुकान की सजावट पर विशेष ध्यान देता है ताकि ग्राहक आकर्षित हो सके और थोक व्यापारी दुकान की सजावट पर विशेष ध्यान नहीं देते क्योंकि ग्राहक को आकर्षित करना इनका उद्देश्य नहीं होता। अंतर का छठवां आधार हम लेते हैं स्थान का चुनाव। तो फुटकर व्यापार के लिए एक विशेष स्थान के चुनाव की आवश्यकता होती है जहां पर ग्राहक अधिक से अधिक संख्या में पहुंचते हैं और थोक व्यापार के लिए स्थान का विशेष महत्व नहीं होता, केवल स्थान ऐसा होना चाहिए जहां पर फुटकर व्यापारी आसानी से पहुंच सके। साख सुविधाएं, फुटकर व्यापारी नकद व्यापार करते हैं इसीलिए साख सुविधाएं सीमित होती हैं, ये इसका सातवां अंतर का आधार था। और अगर यही हम थोक व्यापारी में देखें तो ये व्यापारी उधार अधिक तथा नकद कम करते हैं, इसलिए उनकी साख सुविधाएं अधिक होती हैं। आठवां अंतर का आधार हम विक्रय पद्धति लेते हैं तो फुटकर व्यापारी में देखें तो यह माल का विक्रय नगद अधिक तथा उधार कम करता है और थोक व्यापार में देखें तो थोक व्यापारी माल का विक्रय उधार अधिक और नगद कम करता है।
नौवें अंतर का आधार लें व्यवसाय का क्षेत्र, तो फुटकर व्यापार का क्षेत्र सीमित होता है, यह एक नगर के किसी विशेष स्थान पर व्यवसाय करते हैं। और थोक व्यापारी माल का विक्रय उधार अधिक तथा नकद कम करता है और साथ ही साथ थोक व्यापारी के अगर हम व्यवसाय देखें भिन्न क्षेत्रों में फैला होता है। जोखिम की मात्रा जो दसवां अंतर का आधार है, यहाँ पर अगर हम देखें तो फुटकर व्यापार में जोखिम की मात्रा अपेक्षाकृत कम होती है, थोक व्यापार में जोखिम की मात्रा अपेक्षाकृत ज़्यादा होती है। अगला अंतर का आधार ग्यारहवां हम संख्या देखें तो फुटकर व्यापारियों की संख्या थोक व्यापारियों की तुलना में बहुत अधिक होती है। और थोक व्यापारी में देखें तो इनकी संख्या फुटकर व्यापारियों की तुलना में कम होती है। बारहवां अंतर का आधार हम लेते हैं माल का संग्रह, तो फुटकर व्यापारी बहुत कम मात्रा में माल का संग्रह करते हैं और थोक व्यापारी पर्याप्त मात्रा में माल का संग्रह करते हैं। अंतिम अंतर का आधार हम लेते हैं विक्रय माल, तो फुटकर व्यापारी को प्रभावपूर्ण विक्रय कला का ज्ञान होता है और थोक व्यापारी का विक्रय कला में अधिक चतुर होना जरूरी नहीं है। तो बच्चों इस प्रकार से आपने फुटकर व्यापारी तथा थोक व्यापारी में अंतर को जाना।
फुटकर व्यापारी और थोक व्यापारी में अंतर को जानने के बाद मैं आशा करती हूँ आपको ये चैप्टर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। और अगर चैप्टर में कुछ समस्या होती है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। Thank you so much.